नया भारत गढ़ने को, डर के आगे ना झुकने को,
एक नया भारत गढ़ने को, डर के आगे ना झुकने को,
झूठ की काली टार तले पर सच की बातें करने को,
झूठ की काली रात ढले पर सच की बातें करने को,
आने वाली नस्लें तुझको बरसों बरस करेंगी याद,
आने वाली नस्लें तुझको बरसों बरस करेंगी याद।
लड़ जेएनयू जिंदाबाद, लड़ जेएनयू जिंदाबाद, लड़ जेएनयू जिंदाबाद, लड़ जेएनयू जिंदाबाद।
विश्वविद्यालय में फ़ीस कम होनी चाहिए, ये सवाल सिर्फ जेएनयू में नहीं है, हर विश्वविद्यालय में कम होनी चाहिए। और सार्वजनिक शिक्षा के माध्यम से सरकार अपनी जिम्मेदारी को निभाए।
The thing is that D U is already very expensive. Like most of us who are enrolled in colleges like L S R or Saint Stephen's, we pay around twenty thousand per year, which is quite expensive. And then we have to also pay for our uh, accommodation, which is also very expensive. So when we look at J N U, we see J N U as an alternative, as a possibility that students from marginalized background, and also if you see the student composition, you will see that J N U in terms of student composition is very diverse. Like you see students from various, various backgrounds and also a large number of O B C students, because O B C reservation is actually very well implemented in J N U. So definitely the Delhi, uh, the J N U uh, student composition is very diverse, and the amount that they pay for fee is very, uh, very much responsible for the kind of student diversity that exists in J N U.
Law education का जो प्राइवेटाइजेशन हुआ है यूनिवर्सिटीज़ का, उसके हालात ये हैं कि Jindal University charges around thirty to thirty eight lakhs for for five years. तो प्राइवेटाइजेशन का ये असर है कि आम व्यक्ति का, जो इस कंट्री का इंसान है, वो उसका बच्चा नहीं पढ़ सकता है।
जो जेएनयू इस समय समस्या झेल रहा है वो पूरा देश का यूनिवर्सिटी इस समय झेल रहा है। जैसे fee hike है और ड्रेस कोड, जैसे हॉस्टल में जो कर्फ्यू टाइमिंग है, AUD में भी मतलब हर दस साल में fee hike दस पर मतलब हर साल दस परसेंट fee hike हो रहा है। तो पहले जैसे फ़ीस आपका बीस हज़ार था तो पच्चीस हज़ार हो रहा है वो। तो हम लोग भी SFI की तरफ से fee hike का मुद्दा उठा रहे हैं, क्योंकि ये मुद्दा बहुत आना ज़रूरी है इस समय, क्योंकि जहाँ पे AIIMS, I I M, I I T सब fee hike का मुद्दा उठा रहे हैं, तो AUD में भी कोई कम फ़ीस नहीं है। यहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी होने के अलावा वो बावजूद भी यहाँ पे fee hike पच्चीस हज़ार रुपये है एक समय एक सेमेस्टर का। तो आप देख लीजिए किस तरीके से जो पॉलिसीज़ हैं, एन ई पी है, वो सब यहाँ पे भी धीरे धीरे खा रहे हैं सब चीज़ों को लेके।
In recently, in I I T Council decided to increase the fees of M Tech students. I am a research scholar. I, I was an M Tech student for a few years back, and today I learned that, not today, like few months back, there was a decision taken by the I I T Council to raise the fees of uh, I I T students, M Tech students from fifty thousand to two lakh per year. It will be a thing that will happen in a three years time. But the problem is that there are many students who live in the villages, in the normal universities, who aspire to join I I Ts. And the administration or the I I T Council say that we have enough loans for the students who deserve it. The problem is we it's not about loans, we need grants.
शिक्षा हमारा अधिकार है। शिक्षा कोई एहसान नहीं है हमारे ऊपर कि हमको शिक्षित कर दो तो हम देश बढ़ाने में योगदान दे पाएंगे। शिक्षा हमारा अधिकार होना चाहिए, हर एक आदमी शिक्षित होना चाहिए। और अगर शिक्षा को आम आदमी की पहुंच से दूर किया जाएगा तो हम उसके लिए प्रोटेस्ट करेंगे, हम आंदोलन करेंगे, हम लड़ाई करेंगे, हम सड़कों पे उतरेंगे जब तक शिक्षा को और स्वास्थ्य सेवाओं को आम आदमी की पहुंच से दूर रखा जाएगा।
अब तो सवाल उठ रहा है कि अगर शिक्षा हर बच्चे का फंडामेंटल राइट है तो फिर शिक्षा इस पर नहीं डिपेंड कर सकती कि आपके बाप की जेब में कितना पैसा है। और आज आप देखोगे थोड़े दिनों में हिंदुस्तान में ये सब तरफ से ये मांग उठेगी कि शिक्षा को बिल्कुल मुफ्त होना चाहिए, प्री नर्सरी से लेके पी एच डी तक absolutely free education. Because if education is not free, then you can't ensure that every child gets education. Because today in this country, almost over eighty percent of the people live on less than twenty rupees a day. How can they afford to educate their children?
शिक्षा जो है वो एक तरह से सर्विस गुड है। जब आप शिक्षा देते हैं उसके बाद लोग दूसरे दूसरे डिफरेंट डिफरेंट प्लेस पे भारत सरकार के लिए काम करते हैं। क्या आपको भारत सरकार में जेएनयू से पढ़े मंत्री नहीं दिखते हैं? क्या आपको ब्यूरोक्रेट दिखते हैं? क्या आपको फॉरेन पॉलिसी में लोग काम करते हुए दिखते हैं? ये जेएनयू का कंट्रीब्यूशन है। कोई फैक्ट्री नहीं है, आज निकला मार्केट में कल बिक गया। शिक्षा ऐसा क्षेत्र है जहां गवर्नमेंट को खर्च करना पड़ेगा और जिसके जो परिणाम है, जो आउटपुट मिलता है वो डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म में, पॉलिसी के फॉर्म में, टेक्नोलॉजी के फॉर्म में, सब में मिलता है। तो इसलिए ये कहना कि कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है, ये तो आप हर इंस्टीट्यूशन के लिए कह सकते हैं, जेएनयू के लिए ही क्यों? दूसरी बात रही टैक्स पेयर के, टैक्स तो सब पे करते हैं, हम भी करते हैं, बाहर वाले भी करते हैं, और जो इस देश में रहता है जिसकी भी इनकम होगी वो टैक्स पे करता है। और टैक्स किस लिए पे करता है? टैक्स शिक्षा पर खर्च हो, स्वास्थ्य पर खर्च हो, अगर इस पर टैक्स खर्च नहीं होगा तो फिर टैक्स कहाँ खर्च होगा?
अभी टैक्स कौन भरता है? टैक्स तो हम और आप जैसे लोग भरते हैं ना। बड़े बड़े कॉर्पोरेट घराने तो टैक्स भी नहीं भरते। अभी दो महीने पहले निर्मला सीतारमन ने उनको पच्चीस परसेंट का टैक्स टैक्स कॉर्पोरेट टैक्स नीचे ले आए, पच्चीस परसेंट पे ले आए। उससे हर साल डेढ़ लाख करोड़ रुपया देश को नुकसान होने वाला है उस टैक्स को, कॉर्पोरेट टैक्स को नीचे लाने की वजह से। लेकिन उस पर चर्चा नहीं होगी। लेकिन शिक्षा पर जब बात होगी तो बोला जाएगा टैक्स के पैसे का खर्चा है।
अभी तो आप ये देखिए कि गवर्नमेंट स्कूल्स के अंदर जो है वो एनरोलमेंट कम हो रहा है, क्योंकि सरकार डेलिबरेटली डिजाइन करके जो है ना वो सरकारी जो सिस्टम है स्कूलों का उनको ख़त्म करने में तुली हुई है। और वो ओपनली, कोई छुपी बात नहीं है, ओपनली प्राइवेट लोगों के साथ मिली हुई है और उनको प्रमोशन कर रही है। है सरकारी स्कूल नीचे जा रहा है और जो प्राइवेट स्कूल्स हैं मशरूमिंग तरीके से आ रहे हैं और प्रमोट हो रहे हैं, और जहां मजबूरी में पेरेंट्स को उनके पास जाना पड़ता है वो एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है। तो बहुत बड़ी संख्या जो है एक तरीके से जो सरकारी सिस्टम में जा रही है स्कूल के, उनको क्वालिटी education नहीं मिल रही, उनको बेसिक कम्युनिटीज़ नहीं मिल रही। अभी मैं कल करनाल उसमें पलवल के पलवल के चार, तीन चार स्कूल मैंने देखे जहाँ पे कई हज़ार बच्चा जो है डेंजरस बिल्डिंग के अंदर काम पढ़ पढ़ रहा है और उनको कोई बेसिक कम्युनिटीज़ नहीं है, टॉयलेट फैसिलिटी नहीं है, मतलब बेसिक कम्युनिटीज़ नहीं है, टीचर्स नहीं है, कोई पढ़ाई का वातावरण नहीं है। तो क्या होगा इस देश में, क्या सरकार चाहती है? और ये सरकार ही डेलिबरेटली सारी क्रिएट कर रही है। इसलिए ज़रूरत है कि देश की जनता इसके खिलाफ आवाज़ लगाए, प्राइवेटाइजेशन के खिलाफ आवाज़ लगाए और एक साथ ये कहे कि हमारी शिक्षा हर एक लेवल के ऊपर जो है फ्री और क्वालिटी education हर एक बच्चे को मिलनी चाहिए।
For a lot of universities, private universities, students are taking loans. So for instance, we have done our P H Ds only because we got subsidized education. For someone who's taken a loan for a master's, will first want to pay off that loan and then maybe do a P H D. So essentially you are saying that, okay, no doing P H Ds, you just stick to M A and, uh, you know, pay back your loans. Secondly, master's programs in history, geography, these beautiful subjects like art appreciation, art history will just go obsolete because nobody will want to pay lakhs of rupees to study a subject of their interest. They will want to study a subject which will generate income. That's all. That will be the basis for people choosing subjects.
J N U में केंद्र सरकार के जो नीति है जेएनयू को बर्बाद करने का, उसके स्टूडेंट्स पर लगातार हमला करना, उसका जनवादी माहौल को ख़त्म करना और education पॉलिसी का जो सामग्रिक रूप से निजीकरण है उसके साथ जोड़ने का जो साजिश है, उसके खिलाफ जेएनयू का आंदोलन आज बहुत ही महत्वपूर्ण आंदोलन है। आज इस आंदोलन सिर्फ जेएनयू छात्र का नहीं है, छात्र छात्रा के अलावा सारे जनवादी जनता इस आंदोलन के साथ है। ट्रेड यूनियन, किसान, छात्र, युवा, महिलाएं, कर्मचारियां, अध्यापक, सारे जो संस्थाएं हैं, सारे संस्था इस आंदोलन को समर्थन करता है।
जो सरकार ने बच्चों की फीस बढ़ा दी है, हम उसका विरोध करना चाहते हैं, क्योंकि ये सरकार इतनी निकम्मी हो गई है जिसके अंतर्गत हमें खुद अपने ही देश में सरकार से लड़ना पड़ रहा है, education मामले पर लड़ना पड़ रहा है, जबकि सरकार की ड्यूटी होनी चाहिए थी कि हमारा देश एक वेलफेयर स्टेट है, यहाँ पर सरकार को लोगों को फ्री शिक्षा देनी चाहिए थी और एक समान शिक्षा देनी चाहिए थी। लेकिन सरकार को सोचना चाहिए, जब हमारे देश का भविष्य सड़कों पर उतर गया है तो कैसे देश बनेगा। हमें अपना देश बनाना है, अपने देश को बचाना है और बच्चे के बच्चों के फ्यूचर को डिसाइड करते हुए इस फीस को कम करना है। बल्कि मैं तो यूँ कहती हूँ, फीस सबके लिए ख़त्म ही होनी चाहिए।
जेएनयू जिंदाबाद, जिंदाबाद।
ढेर किताबें पढ़नी है, नई इबारत करनी है,
ढेर किताबें पढ़नी है, नई इबारत करनी है,
नए दौर के नए सपनों की सुंदर दुनिया करनी है,
नए दौर के नए सपनों की सुंदर दुनिया करनी है,
नई दुनिया की सुंदर सड़कें तुझसे ही होंगी आबाद,
नई दुनिया की सुंदर सड़कें तुझसे ही होंगी आबाद।
जेएनयू
जिंदाबाद, जेएनयू जिंदाबाद, जेएनयू जिंदाबाद, जेएनयू जिंदाबाद,
जेएनयू जिंदाबाद और बढ़ जेएनयू जिंदाबाद,
जेएनयू जिंदाबाद, जेएनयू जिंदाबाद,
जेएनयू जिंदाबाद, जेएनयू जिंदाबाद,
जेएनयू जिंदाबाद, जेएनयू जिंदाबाद।